इंटरनाशनल वाच्चेस कलेक्शन बाइ मिनिट्स तू स्टाइल माटिन दिलब्रिज अजमीर निलास युनिसेक सलोन अन अकाडमी अपोजेट बदर विद्याले विशाली नगर अजमीर नमस्कार मैं मुईतंदर सिंग और आप देख रहे हैं राजिस्तान में तेजी से बढ़ता MTTV इंडिया आज बात उस लड़ाकु विमान की जिसने सन 1999 के कारगिल युद में विजे दिलाई ये वही लड़ाकु विमान है जिसने हिमाले की उची चोटियों पर कबजा जमाए पाकिस्तानियों को खदेड दिया था जिसने हम बहदुर निकनेम से भी जानते हैं यानि कि MIG-27 लड़ाकु विमान ये विमान नए साल से अब भारती वायुषयना का हिस्सा नहीं रहेगा घातक लड़ाकु विमान MIG-27 की आखरी स्क्वार्डन को भारती वायुषयना शुकरवार को विदाई देगी जोदपुर एरबेस पर 27 दिसंबर को होने वाले विदाई समारों के बाद इस स्क्वार्डन के साथ विमान भी हमेशा के लिए भारती वायुषयना के गौरफशाली इतियास का हिस्सा बन जाएंगे रक्षपरवक्ता करनल संबीत गोष के मुताबिच 27 दिसंबर को मिक 27 की आखरी स्कॉर्पियन 29 स्कॉर्डन से सभी विमानों को डी कमिशन कर दिया जाएगा इसके बाद ये देश में कहीं पर भी उडान भढ़ते दिखाई नहीं देंगे जोदपुर एरबेस में इस विमान की दोष कॉर्डन थी जिसमें से एक को इस साल की शुरुवात में डी कमिशन कर दिया गया था और इससे पहले मिक 27 की दोष कॉर्डन को पस्चिम बंगाल के हिमाशिमा एरबेस पर डी कमिशन किया गया था जानकारी के मुतावित अनुमन विदाई के बाद विमानों को सोवियत नर्प के तोर पर उग्योग किया जाता है या फिर एरबेस या फिर डिपो को वापस कर दिया जाता है या किसी अन्य देश को दे दिया जाता है लेकिन इन MiG-27 विमानों का क्या होगा यह अभी तक स्पस्ट नहीं है चूतरों के मुताबित विदाई समारों के बाद इस स्कौरडन के सातो MiG-27 विमानों के पाइलेट अपने-पने विमान को आखरी बार उडान के लिए ले जाएंगे और उनके उतरने पर सल्यूट कर समान दिया जाएगा ये विमान रूस निर्मित है और जोतपुर में विदाई के बाद MiG-27 विमान भारत ही नहीं पुरे विश्व में इतिहास का हिस्सा बन जाएगा कई अन्यदेश इस MiG-27 विमान का इस्तेमाल नहीं कर रहा है MiG-27 विमान को 1984 में भारती वायुशेना में शामिल किया गया था जबकि इससे कहीं पहले 1960 में MiG-21 को वायुशेना का हिस्सा बनाया गया था MiG-21 और 6 स्कौर्डन अब भी पाकिस्तान सीमा पर इंटरसेप्टर के तोर पर सेवा में है लेकिन MiG-27 को महच 35 साल में ही इसके कलपूर्जों की कमी के कारण रिटैर करना पड़ रहा है सूत्रों के मताबित इस विमान का निर्मान करने वाली रूसी कमपनी अब कलपूर्जे परियाब संख्या में उपलब नहीं करा पा रही है इसके चलते विमान में दुरगटना भी बढ़ गई है आपको बता दें कि इसी साल 2 MiG-27 दुरगटना ग्रस्त हो चुके है अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो MTTV इंडिया के पेच को फॉलो करें अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो वहाँ सस्क्राइब करें वीडियो जनरलिस्ट राजवीर पवार के साथ मैं मुहित अंदर सिंग, MTTV इंडिया